nagpur शहर में अजनी रेलवे स्टेशन के पास कंटेनर डिपो में भारतीय रेलवे द्वारा कोविड केयर कोच स्थापित किए गए हैं। वर्तमान में 11 यात्री कोच एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, जिसमें 170 corona पीड़ितों का इलाज किया जाएगा। रेल मंत्री पीयूष गोयल ने ट्वीट कर इस संबंध में जानकारी दी है। राज्य की उपराजधानी nagpur में corona की स्थिति अब भी नियंत्रण में नहीं है। आरोग्य यंत्रणा पूरी तरह से चरमरा गई है। इसके अलावा corona रोगियों के प्रवेश के लिए अस्पतालों में कोई जगह नहीं बची है। यही कारण है कि corona संक्रमित मरीजों को बेड न मिलने की गंभीर सच्चाई सामने आ रही है। इस विकट स्थिति का सामना करने के लिए कई स्तरों पर मदद के लिए हाथ आगे आ रहे हैं और अब भारतीय रेलवे भी nagpur के लोगों की मदद के लिए आगे आई है। पिछले साल रेलवे ने corona संक्रमित रोगियों के इलाज के लिए 29 कोविड केयर कोच स्थापित किए थे, लेकिन इस बीच corona का प्रभाव कम हो जाने के बाद हर इन कोविड कोच को सभी लोग भूल गए। चूँकि 2 महीने से corona की दूसरी लहर चल रही है और जैसे ही यह देखा गया कि बेड अपर्याप्त है, रेलवे प्रशासन ने नगर पालिका प्रशासन को सूचित किया था कि कोविड देखभाल कोच तैयार है, लेकिन नगर निगम प्रशासन ने ज्यादा दिलचस्पी नहीं दिखाई। इसलिए न्यायालय ने नगर निगम प्रशासन को रेलवे के साथ समन्वय करने का भी निर्देश दिया था। रेलवे मंत्री पीयूष गोयल ने घोषणा की कि 11 कोविड केयर कोच मरीजों की सेवा में तैनात किए जाएंगे।
शहर में आए दिन corona संक्रमित मरीजों का आंकड़ा काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। शहर में मरीजों को जो है ऑक्सीजन और बेड की सुविधा उपलब्ध नहीं हो रही है, जिसे देखते हुए जो है ट्रेन में भी अब जो है, अ, मरीजों के लिए बेड्स बनवाए जा रहे हैं। यहाँ हम अजनी डिपो है, अ, अजनी कंटेनर डिपो है शहर में, जहाँ पर 11 कोच में ये बेड्स तैयार किए जा रहे हैं corona मरीजों के लिए। आप देख पा रहे हो किस तरह से काम फिलहाल इसका चल रहा है। कूलर्स लगवाए गए हैं यहाँ पर मरीजों के लिए। साथ ही 11 प्लस एक कोच, मतलब एक कोच जहां डॉक्टर्स रहेंगे, उनकी टीम रहेगी और 11 कोच में जो है बेड्स बनवाए गए हैं corona मरीजों के लिए। जल्द ही ये जो है सुविधा, अ, nagpur वासियों के लिए शुरू होने जा रही है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ मैं क्षितिजा देशमुख, INBCN NEWS nagpur।